And welcome to knowledge source. So prime minister Modi हैं, ये फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर बनेंगे इंडिया को, जो कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के मीटिंग को प्रिसाइड करने वाले हैं। और ये जो एक इम्पॉर्टेंट माइलस्टोन है जहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, इंडिया लास्ट दो दशक से अपनी कोशिश कर रहा है कि यूएनएससी में परमानेंट सीट इसको मिल सके। तो इस सिलसिले में ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट माइलस्टोन है। क्यों इंडिया ये प्रिसाइड कर रहा है, क्या इसके पीछे रीजंस है और किस तरीके से बेनिफिट्स हो सकते हैं, इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे। But before starting this session मैं आपको बताना चाहूँगा, आप हमारे Telegram चैनल और Facebook चैनल से जुड़ना ना भूलें और हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब ना भूलना चाहे, क्योंकि जो भी हम कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, जिस तरीके से वर्क आपको फ्री कंटेंट प्रोवाइड कर रहे हैं, उसमें एक कंट्रीब्यूशन होगा हमारे लिए। सो, अगर हम बात करें, इंडिया जो है एज्यूम्ड कर लेगा यहाँ पे पूरे अगस्त मंथ के लिए presidency of the United Nation Security Council. और यहाँ पे मैं अगर आपको बताऊं कि जो इंडिया के पूरे स्ट्रक्चर जो देखे, जिस तरीके से यूएनएससी फॉर्म करता है, जिसमें कि फाइव प्लस टेन यानी कि पाँच जो परमानेंट मेंबर्स होते हैं और दस जो हैं वो नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं, जो कि दो साल तक के लिए चूज किए जाते हैं बारी बारी से। तो इसी के सिलसिले में आपको मालूम होगा कि इंडिया जो है यहाँ पे अभी उसकी परमानेंट नॉन परमानेंट सीट की जो मेंबर है उसमें उनको इंक्लूड इंक्लूजन हुआ था। और उसी के तहत अगर हम देखें, जो ये अगस्त के पूरे मंथ की जो प्रेसिडेंसी है यूएनएससी यूएनएससी की, उसमें इंडिया को यहाँ पे प्रेसाइड करने के लिए आमंत्रित किया गया है, जहाँ पे इंडिया प्रेसाइड करेगा। सो, अगर हम देखें प्राइम मिनिस्टर मोदी, अगर हम देखें हमारे इंडिया के पहले ऐसे प्रधानमंत्री होंगे जो कि यूएन यूएनएससी के मीटिंग्स को प्रेसाइड करेंगे। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट माइलस्टोन है। जैसा मैंने आपको पहले ही बताया कि अगर इंडिया को अगर परमानेंट सीट के लिए अपने कदम को आगे बढ़ाना है तो इसमें इस तरीके के जो एजेंडाज हैं ये बहुत ही हेल्पफुल होंगे। सो, अगर मैं बात करूं यहाँ पे हमेशा से ही डिफरेंट कंट्रीज, जहाँ पे रसिया हो गया, फ्रांस हो गया, यूएसए हो गया, ब्रिटेन हो गया, ये पांच जो परमानेंट मेंबर्स है उसमें ये चार ऐसे कंट्रीज जो हैं ये हमेशा से ही इंडिया की सपोर्ट को यूएनएससी में अगर परमानेंट मेंबर्स की एक्सपेंशन के बारे में बात करें, इसका स्वागत करते हैं। लेकिन अगर आपको मालूम होगा, हमेशा से ही चाइना जो है इंडिया को हमेशा से ही अपने वीटो पावर को यूज़ करके ब्लॉक करने की कोशिश करता है, जिसके चलते अभी तक अगर हम देखें लास्ट दो दशक में जिस तरीके से इंडिया ने कंट्रीब्यूट किया है यूएन के लिए, डिफरेंट कंट्रीज़ के लिए, इसमें कहीं ना कहीं इंडिया का इंक्लूजन अब तक हो जाना चाहिए था। लेकिन जिस तरीके से चाइना जो है वर्क करता है आपको मालूम होगा, तो इसी इसी के इसी के अगर सिलसिले में देखें तो इंडिया का इंक्लूजन जो है ये कहीं ना कहीं इस प्रेसिडेंसी से जो अगस्त के पूरे मंथ में इंडिया को मिली है, इसमें कहीं ना कहीं ये हेल्पफुल होगी। सो, अगर हम बात करें जैसे कि इंडिया का हमेशा से ही यूएन के लिए अप्रोच फाइव एजेंडाज पे वर्क करता है, जैसे कि सम्मान, संवाद, सहयोग, शांति और समृद्धि, यानी कि ये जो पांच इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स है जो कि इंडिया को हमेशा से इसका अपना मूल मंत्र मानता है और जिस तरीके से इंडिया इसको अचीव करने की कोशिश करता है। और इंडिया हमेशा से ही डिफरेंट अगर देखें एजेंडाज को अडॉप्ट करता है, जिसमें कि मल्टीलेटरलिज्म हो गया, रूल ऑफ लॉ हो गया, fair and equitable international system हो गया, जो कि चाइना को अगर हम देखें इस तरीके से इसका कहीं भी दूर दूर तक इसका रिश्ता नहीं है, जो कि इंडिया चाइना इसमें बिलीव नहीं करता है। लेकिन ये जो अपने वीटो पावर को यूज़ करता है अगेंस्ट द इंडिया, और जिसके चलते इंडिया को अभी तक अगर हम देखें इतने अच्छे कंट्रीब्यूशन के बावजूद भी इंडिया को यूएन में अभी परमानेंट सीट नहीं मिल पाई है। अगर हम देखें किस तरीके से ये जो यूएनएससी प्रेसिडेंसी जो पास हुआ है इंडिया के लिए, जैसा मैंने आपको पहले भी बताया कि जो 10 नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं जो कि 2 इयर्स टर्म्स के लिए चूज किए जाते हैं, जिसमें कि इंडिया ने इंडिया नो इंडिया को ये 2 इयर्स का अगर हम देखें नॉन प्रेसिडेंशियल जो नॉन परमानेंट मेंबर्स है उनमें इनको यहाँ पे स्थान मिला है। और इसी के चलते यहाँ पे एक मंथ की जो प्रेसिडेंसी है उसको यहाँ पे इंडिया को आमंत्रित किया गया है कि आइए आप यूएनसी के जो भी एजेंडाज हैं उसको आप हैंडल कीजिए। अगर हम देखें इंडिया जो है ये नॉन परमानेंट मेंबर्स जो है उसमें कि 7 ओकेजन्स पहले इसमें चूज किया गया है, और ये जो स्टिंट जो है इंडिया का दो, दो साल का जो जनवरी फर्स्ट में इसी साल स्टार्ट हुआ है 2 साल के लिए। सो अभी हम देखते हैं कि किस तरीके से इंपॉर्टेंस है या क्या इंपॉर्टेंस है इसका अगर 1 मंथ प्रेसिडेंसी के लिए देखें। देखिए इंडिया जो है हमेशा से ही इसमें यूएन की जो हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी के लिए वर्क करता रहा है, और उसमें जो भी रिसोल्यूशंस अभी आएंगे अगर नेक्स्ट 1 मंथ में यानी अगस्त के पूरे महीने में देखें, जो भी रिसोल्यूशंस आएंगे, directives आएंगे, वो पूरे जो भी मेंबर्स हैं आइदर दे आर परमानेंट और नॉन परमानेंट उनके ऊपर बाइंडिंग हो गए, यानी कि जो भी एजेंडाज होंगे, जिस तरीके के मीटिंग के रिसोल्यूशंस होंगे वो इंडिया सेट करेगा। तो इससे पता चलेगा कि इंडिया किस तरीके से पूरे ग्रुप को हैंडल कर सकता है, पूरे वर्ल्ड को हैंडल कर सकता है। तो इससे इंडिया की मैच्योरिटी है या फिर इंडिया के एक्सेप्टेंस जो है, accepting the you know different by the different countries, वो भी कहीं ना कहीं बढ़ेगी। इसमें इंडिया जो है इसका मेजर फोकस अभी क्योंकि डिफरेंट एजेंडाज आने वाले पूरे अगस्त मंथ में है, जिसमें कि मैरीटाइम सिक्योरिटी हो गया, पीस कीपिंग हो गया, काउंटर टेररिज्म हो गया, तो ये ऐसे 3 इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स हैं जो कि इंडिया इस पे फोकस करेगा। और अलॉन्ग विथ आपको बता, बता दूं कि डिफरेंट कंट्रीज के रिसोल्यूशंस पार्टिकुलरली आई हैं, जैसे कि सीरिया हो गया, सोमालिया हो गया, तो इनके ऊपर भी एजेंडाज या फिर पॉलिसी के रिसोल्यूशंस जो हैं वो इंडिया लेके आएगा। और किस तरीके से इसको आगे बढ़ाता है ये कहीं ना कहीं इससे पता चलेगा कि इंडिया कितना तैयार है परमानेंट मेंबर सीट्स के लिए। सो अगर हम देखें कि इस पे क्वेश्चन ये भी उठता है कि क्या इंडिया जो ये रिसोल्यूशन मिली है इससे कहीं ना कहीं परमानेंट मेंबर सीट्स के लिए आगे अपनी जो पकड़ है उसको बढ़ा सकता है, तो बिल्कुल हाँ, अगर इसका आंसर मैं बोलूँ तो हाँ। इसमें क्योंकि इंडिया जो है अपनी ये 2 साल को अच्छे तरीके से यूटिलाइज करे और जो प्रेसिडेंसी जो अभी मिली है 1 मंथ के लिए, इसमें इंडिया अगर अच्छे से वर्क करे और दुनिया को बताए कि हाँ हम तैयार हैं, रिस्पॉन्सिबल पर्सनस हैं और रिस्पॉन्सिबल कंट्री हैं, जहाँ पे डिफरेंट जो अगर हम देखें कंसर्निंग जो अभी रिसेंट चैलेंजेस अभी पूरे वर्ल्ड को झेल रहा है उसमें हम कहीं ना कहीं कंट्रीब्यूट कर चुके हैं।
और इंडिया ने कई बार ये कंट्रीब्यूट करते हुए बताया भी है, चाहे वो यूएन पीस कीपिंग फोर्स हो, चाहे वो डिफरेंट मैरीटाइम सिक्योरिटी प्रोवाइडर हो, तो इसमें कहीं ना कहीं इंडिया वर्क कर रहा है। और अगर हम देखें इंडिया अगर यहाँ पे मैच्योरिटी से पूरे वर्ल्ड को ये बताता है कि यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के प्लेटफॉर्म से कि हाँ हम तैयार हैं, और इस जो भी एजेंडा सेट करता है उसको पूरे कंट्रीज अगर एक्सेप्ट करती है, जो कि कुछ कंट्रीज बेसिकली नहीं करेंगी जैसे कि चाइना और पाकिस्तान है, तो यहाँ पे इंडिया के लिए जो ये पकड़ होगी यूएन की सीट्स की जो परमानेंट सीट्स है उसको हासिल करने के लिए, ये भी कहीं ना कहीं इसकी इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिल सकती है। So I really hope you guys have understood this whole concept about this gamut. So that's it for today. Thank you as always for joining.